हेलो दोस्तों आज हम उपवास में खाने वाला बगर बनाते हैं तो चलो बनाएं एक कड़ाई में तीन चमच आयल गरम करें एक चमच जीरा डाले चार पाच कटी हरी मिजड डाले दो मिडियम साइज आलू काटकर वो डाल दीजिए अच्छे सी मिला दीजिए जिंदा नमक स्वाधानुसर डाले काली मेरी आप्शनल है एक कटोरी भगर दोकर वो डाल दीजिए अच्छे सी मिला लिजिए आधी गटरी दई में पानी डाल दीजिए और उसको पतला कर दीजिए पतला किया वदाई बगर में डाल दीजिए अच्छे सी मिक्स करें अधी कटोरी भुनी हुई बारिक पीसी वे मुंखली वो डाल दीजिए और अच्छे सी मिक्स करतेंजिए दो गिलास पानी डाल कर उसको अच्छे सी मिक्स करके एक उबाल आने तक अभी गैस की लोद कम कीजिए और धकन ढग दीजिए वास दस मिनिट बाद अपना उफवास का बगर रेडिए गरम गरम बगर दही की साथ सुर्फ करें य्जिए और रेच हुआ नवफ़ यास ओिन्हा मिक्स मिक्स करेंट